दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है कि 5 अक्टूबर यानी कि आज का दिन हरियाणा में विधानसभा चुनाव है, इलेक्शन है, जिसके कैंपेनिंग में पिछली रात जो चार तारीख थी ना, सब लोग बहुत जो भी मंत्री, नेता, MP सब लोग होते हैं, वो लोग बहुत मेहनत कर रहे थे। मैं सचिन आप सभी का एक बार स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel Mr and Mrs Raj पे। दोस्तों, आज का व्लॉग बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि आज है एक लोक सब मतलब जो लोगों होते हैं, लोगों का यानी कि संविधान का, भारत का एक महान पर्व है हरियाणा के इतिहास में, और वो है आज का इलेक्शन। तो फ़िलहाल इलेक्शन तो है, और इलेक्शन के पहले यहाँ पर जो MP थे हमारे बराडा के, वो आए हुए थे घर पे। पड़ोस के घर पे सबकी मीटिंग हुई, पूरी कॉलोनी के हम लोग थे, जितने भी घर वाले हैं सब लोग इकट्ठा हुए, एकत्रित हुए और सब लोग बातचीत कर रहे थे, तो काफ़ी अच्छा लगा।
ये देख सकते हैं। शक्ल तो दिखा दो।
वैसे तो जिनकी भी सरकारें रही हैं ना, बराडा नो डाउट पहले से तो डेवलप्ड है ही, लेकिन आने वाले टाइम में और भी इसकी डेवलपमेंट की उम्मीद है। और सड़क वगैरह हो गया या हॉस्पिटल हो गया, एजुकेशन हो गया, गवर्नमेंट स्कूल भी एकदम सीबीएसई है यहाँ पे, तो काफ़ी अच्छी फैसिलिटीज़ है। लेकिन जो भी थोड़ी बहुत कमियाँ होती है ना, उस पर लोगों को तो काम करना ही है। तो बहुत ज़रूरी होता है कि हम सही नेता का चुनाव करें। और सभी लोग जो भी आ रहे थे, बात कर रहे थे, अच्छा लगा। तो MP होकर के इतने बड़े पद पे होकर घर पे आना और सबसे एक एक करके मिलना, ये बहुत बड़ी बात है। और इनसे तो खैर चलो लगाव तो है ही, सब सबका सबसे लगाव होता है। और काम होना चाहिए, हमारा देश विकास होना चाहिए। पार्टी मायने नहीं रखता है, पद की इज्जत होती है और पद मायने रखता है। बस उम्मीद करते हैं कि जो भी पार्टी रहेगी, जो भी लोग आएंगे, वो लोग विकास करेंगे, चाहे जिस भी क्षेत्र में आए। बस मैं तो ज़्यादा पॉलिटिक्स और इन सब चीज़ों में इंटरेस्ट नहीं लेता हूँ, लेकिन काफ़ी अच्छा लगा मिलके इनसे भी। एंड चलिए अब आगे व्लॉग कंटिन्यू करते हैं। हे गाइस, गुड मॉर्निंग। तो यहाँ पे मनीषा उठ चुकी हैं, उठ के नहा धो चुकी हैं और आज के त्यौहार यानी कि इलेक्शन के लिए निकलने वाले हैं हम लोग अभी फ़िलहाल। उसके बाद से फिर हम लोग निकलेंगे घर बिहार के लिए।
घर के लिए उठ के पैकिंग कर रहे थे। बहुत सारा कपड़ा उपड़ा भी मशीन में डाले हैं, लेकिन समझ में नहीं आ रहा है कि उसको धो ले कि नहीं।
और इनकी आवाज़ को बढ़ाने के लिए इनके गर्दन का ऑपरेशन करा के एम्पलीफायर लगाना पड़ेगा ताकि आवाज़ जाए। बहुत धीरे बोलती हैं, इतना धीरे बोलती हैं कि खुद की कानों तक आवाज़ चली जाए, वही बहुत बड़ी बात है। मुंह से निकल के बस कान तक जाना चाहिए।
सही। बहुत टाइम से ऐसे ही बोलते आ रहे।
अरे तुम कैमरा के माइक से दूर हो और हम हाथ ऐसे रखे हैं, माइक इधर है, आवाज़ तुम्हारा वैसे ही नहीं आएगा। थोड़ा जोर से बोलो, तुम तो नहा धो के फ्रेश होके आई हो।
फ्रेश होके आए हैं तो क्या हुआ?
थोड़ा जोर से बोलना चाहिए, आवाज़ में बुलंद होना चाहिए। बुलंद हो हमरा मम्मी जी के।
तो अभी यहाँ पर मनीषा रेडी वेडी हो रही है। इसी बीच मैंने सोचा कि आप लोगों से क्यों ना कुछ ज़रूरी बातें कर लूँ। सो गाइज़ बेसिकली आज का दिन ना बहुत हेक्टिक होने वाला है और कुछ कमेंट वगैरह आ रहे थे। मैं भी ऑनेस्टली बताऊँ, मैं किसी के व्लॉग्स नहीं देख पा रहा हूँ। थोड़ा बिज़ी टास्क मिला हुआ है, बिजी स्केड्यूल है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है। लेकिन कोई बात नहीं है, सारी चीज़ों को एक साथ मैनेज करना ही एक वो होता है, कला होता है। और अभी फ़िलहाल हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं पहले वोट देने। मम्मी को लेकर के बहुत सारी कमेंट आए हुए कि मम्मी इतनी परेशान है, तुम कैसे बेटे हो, कि ये है वो है। तो मैं कुछ इस बात पर टिप्पणी नहीं करना चाहता था, लेकिन मम्मी मेरे को क्या लगता है ना कि देखो हर इंसान का हम हमारे हमें भी कभी फील हो रहा था कि नहीं यार हमारे साथ गलत हो रहा है, उसको भी अभी रियलाइज़ हो रहा है। अगर वो उस टाइम पे, अब प्रिंस की बात बताऊँ तो प्रिंस को भी अगर उस टाइम पे ये समझ आता है कि नहीं भैया भी अपनी जगह गलत नहीं है, तो आज हालात कुछ और होते। और उसका थोड़ा सा ना एक्सेस ही हो जाता है, मतलब मम्मी कुछ नहीं भी करती हैं तो उसको मतलब इनडायरेक्टली पता नहीं क्यों सोशल मीडिया पर लेकर के आना है सारी चीज़ों को। और मम्मी अपनी तरफ से हमेशा कोशिश करती हैं कि बेस्ट हो। इन इनफैक्ट अभी कुछ दिनों से तो बहुत ही ज़्यादा, मतलब जब से देखो मम्मी जब सोशल मीडिया पे नहीं थी या पूरा परिवार हमारा कोई नहीं था, तब हम लोगों को बहुत ट्रोलिंग सहनी पड़ी, बहुत आ, सुनना पड़ा, बहुत कुछ ये करना पड़ा कि यार वीडियो बनाते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, मम्मी वगैरह सब लोग बोले, घर तक से निकलना पड़ा। और आज घर भी बन के हमारा खड़ा है। अब जो हालात है ना वो बिल्कुल विपरीत है। अब मम्मी खुद व्लॉग करती हैं, मम्मी के भी आप लोगों ने एक लाख सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करे हुए हैं। सब अब ज़माना जैसे जैसे बदल रहा है, सब लोगों का कहीं ना कहीं सोशल मीडिया की तरफ झुकाव बढ़ ही रहा है। और अब वो लोग भी इन, इन सारी चीज़ों से अब परेशान नहीं होते हैं। हमें तो वीडियो बनाने को लेकर के परेशान होना पड़ता था, लेकिन अभी तो वीडियो बनाने को लेकर के कोई परेशानी नहीं होती है। फिर भी कोई मुद्दा निकाला जाता है, मुद्दा निकाल करके कि भाई चलो ये मुद्दा है, अब इस पे बात करेंगे, अपना वीडियो बन जाएगा। बेवजह में नाटक भी किया जाता है। तो ये सब चीज़ें ना मतलब मुझे नहीं समझ आई कि यार ये सब करना वाकई में इतना ज़रूरी है क्या? क्योंकि मम्मी अभी कुछ दिनों से, कुछ दिनों से क्या मतलब शादी के बाद से, प्रिंस की शादी के बाद से मम्मी में बहुत सारे चेंजेस आए हैं, इसमें मैं कोई वो नहीं बोलूँगा। हालांकि वो लोग बड़े हैं, अब गलत सही का तो निर्णय लेने वाला समझ में नहीं आता है कौन क्या है, लेकिन इतना मैं बोलूँगा कि कोई भी माँ बाप, कोई भी पेरेंट नहीं चाहता है कि गलती हो, बस शर्ते कि बस एक सामाजिक सोच पे अगर निर्भर हो तब। अगर सामाजिक सोच पे निर्भर होकर के समाज के अनुसार अगर आप अपने परिवार को चलाते हैं ना, तो कहीं ना कहीं जनरेशन गैप की वजह से वो खटास क्रिएट हो जाती है। लेकिन अगर कोई इंटेंशनली किसी चीज़ को करना चाहे कि हाँ इस चीज़ से उसको फ़ायदा दिख रहा है वो चीज़ करो, तो वो मैं समझता हूँ कि गलत है। तो अभी मैं मम्मी को लेकर के कुछ बात नहीं बोलना चाहता हूँ। मम्मी अपनी जगह पे जो भी हैं वो अपना बेस्ट कोशिश कर रही हैं। वो मम्मी बहुत मेहनत करती हैं किसी भी क्षेत्र में हो, शुरू से ही मम्मी का ना मतलब ये वर्क मतलब हार्ड वर्क करने की जो वो है ना शक्ति है, वो उनके अंदर ही है। तो मैं समझता हूँ कि मम्मी को लेकर कभी कोई बात नहीं बोलनी चाहिए, ना मुझे ना किसी और को भी, ना उसको भी, जिसकी वजह से उसको परेशानी हो या फिर आ, किसी और कोई परेशानी हो या मम्मी को भी परेशानी हो। तो अपना सब लोग काम पे फोकस करो, अपना कंटेंट वगैरह ध्यान देना चाहिए। और कोई बीमार हो गया, ये हो गया, वो हो गया, तो यार it's a part of life, बीमार होना चाहिए। अब ऐसा भी नहीं है कि फिट होना चाहिए एकदम, कभी-कभी तो बीमार होना चाहिए, उससे भी पता लगता है, इससे जुकाम होते रहना चाहिए, साल में एक आध बार या दो साल में एक आध बार तो जुकाम होना ही चाहिए। तो पता लगता है कि हमारी बॉडी की इम्यून सिस्टम सही तरीके से काम कर रही है। तब इसको थोड़ा सा मुद्दा बना करके अगर घुमा दिया जाएगा तो अलग बात है, लेकिन आ, मैं कुछ ज़्यादा ओपिनियन अपना नहीं देना चाहूँगा। बाकी वीडियो में ये भी बोला जा रहा है कि सबके लिए मैं खड़ा हूँ, सबके लिए मैं किया हूँ, तो वो इंसान का फ़र्ज़ होता है कि जब आपको देखो कुछ भी होता है ना, कोई भी मुसीबत किसी के ऊपर पड़ती है ना, तो आपको सबके लिए खड़ा होना वो आपकी इंसानियत है। अब वो अगर आप ये बता रहे हो कि मेरे अंदर इंसानियत है, मेरे अंदर इंसानियत है, मेरे अंदर इंसानियत है, तो फिर पहले इंसान नहीं थे क्या? तो ये बताने क्या कोई लॉजिक नहीं होता है डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कि मैंने सबके लिए किया है, क्या किया है। जितना आपने किया उससे कई गुना ज़्यादा आपके लिए सबने किया है। तो अपना वक्त किसी को भूलना नहीं चाहिए। हम लोग भी बहुत मतलब कल ही हम लोग मैं डिस्कस कर रहा था किसी से, हाँ कल मैं वहाँ पे एक हमारी पड़ोसी है उनसे बात हो रही थी जब वो MP साहब आए थे तब, तो उनसे डिस्कस, बहुत लंबा ड्राइव करना है यार, अभी तो नींद आ रही है। उनसे जब डिस्कशन हो रही थी, वो लोग स्पेन वगैरह की बातें कर रहे थे, वो फॉरेन वगैरह रहते हैं। तो जब मैं उनसे बातें करता, मैं उनको यही बता रहा था कि एक टाइम ऐसा भी था कि जब मैं मनीषा का कॉलेज में स्टार्टिंग में एडमिशन कराया था, स्कूल वगैरह तो हमारे बंद हो गए थे तब, तो उस समय मनीषा कॉलेज से वापस शाम को ही आए डायरेक्ट, बीच में जबकि पाँच किलोमीटर है तो पाँच दूनी दस किलोमीटर, पाँच किलोमीटर से कम ही होगा, तो वही आठ दस किलोमीटर का मतलब ड्राइविंग का फ्यूल जो है वो मेरा बचा रहा, इसलिए मैं गाड़ी में बैठा रहता था। खाना मैं परांठा खा लेता था, बीस चालीस रुपए का दिन का परांठा एक ले लेता था, एक दो महीने स्टार्टिंग में ऐसे हुए। सर्दी का मौसम था तो गाड़ी में कोई दिक्कत नहीं होती थी, आराम से रहता था शीशे बंद करके।
गर्मी में भी बैठे हैं।
गर्मी में भी बैठा हूँ मैं।
तो स्ट्रगल जो होता है ना ज़िंदगी का एक पार्ट होता है। अगर हम वो करते हैं तो उससे हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। एकदम से ऐसा नहीं होता कि हमें इतना बड़ा आज ये जो घर दिख रहा है, इतना बड़ा आशियाना मिल गया, ये सब हमने मेहनत से बनाया, मेहनत किया, चाहे यूट्यूब पे किया, चाहे अपने ट्रेडिंग पे किया, या फिर चाहे किसी भी प्लेटफॉर्म पे किया हमने, लेकिन हमने मेहनत किया और मेहनत करने के बाद हम लोग आज जो भी पहुँचे ना, इस मुकाम पे पहुँचे हैं।
बाप रे, हम लोग कितना ज़्यादा गाता है
और अगर आप किसी भी क्षेत्र में मेहनत करते हो तो ही पहुँचते हो। अगर किसी का आप नुकसान करके सोचते हो ना, पता नहीं क्यों मैं ये विश्वास रखता हूँ। बहुत ज़्यादा नींद आ रही है, रात को भी काफ़ी लेट हो गया सोते सोते, अब सुबह भी एकदम ये हो रहा है। तो मैं ये यकीन करता हूँ, मैं विश्वास करता हूँ ना कि अगर अपन किसी चीज़ को शिद्दत से करें ना तो ही अपन हासिल कर सकते हैं। किसी का नुकसान करके, किसी को दुख दे करके, किसी को कष्ट पीड़ा तकलीफ़ दे करके ना अगर आप ग्रो करना चाहो तो नहीं ग्रो कर पाओगे, अगर आप गलत रास्ते पे हो तो। तो ग्रोथ नहीं ग्रोथ सब कुछ तो धरती पे ही रह जाना है, देखो एक ना एक दिन चले जाना है। लेकिन जो ये जीवन है ना, पचास साठ सत्तर साल अस्सी साल सौ साल, ये जीवन में मैं समझता हूँ कि सबको इतना खुश मिजाज, इतना मस्त होकर रहना चाहिए ना, ताकि जब आप ना भी रहो तो लोग आपको याद करें तो बोले कि यार यार ये बंदा है। तो मैं वही समझता हूँ। बाकी सबसे मैं क्या ही बोलूँ, आप लोगों से मैं गुजारिश करूँगा कि इन चीज़ों को लेकर के आप कोई भी बात मेरे चैनल पर एटलीस्ट ना करें, सब लोगों को खुश रहने दें। और मैं किसी भी मुद्दे पे भी बात नहीं करना चाहता, अभी मैं खुद ही बहुत बिज़ी हूँ, बैक टू बैक इवेंट्स हैं, छः को, सात को, आठ को, नौ को, चारों दिन लगातार हैं। फिर वापस अम्बाला भी आना है, फिर उसके बाद से तेईस तारीख को फिर इवेंट है, सत्ताईस तारीख को फिर इवेंट है। अक्टूबर में तो मेरे बहुत सारे स्टेज प्रोग्राम्स वगैरह भी हैं, इवेंट्स भी हैं। तो ठीक है, अपन लोग मेहनत करते हैं अपनी जगह पे, लोग इतना प्यार देते हैं, आप लोग इतनी मोहब्बत करते हो कि आप लोगों के बीच भी आकर के हम लोग मिलते हैं ना, तो ऐसा फील होता है कि यार हम लोग कोई सेलिब्रिटी हो। आप लोग इतना फील कराते हो, इतना आप लोग हमें स्पेशल फील कराते हो। तो हम लोग भी मेहनत करते कि नहीं यार और मेहनत किया जाएगा और मन से लगन से काम किया जाएगा, ताकि हम लोग और भी किसी तरह की परेशानी ना हो। ये तो लिपस्टिक लगा रही है अभी।
जाने की तैयारी कर रहे हैं। अभी मेरा भी तबीयत थोड़ा सा डाउन हो गया है, लेकिन हम कैमरे में बता नहीं रहे नहीं तो सब लोग को लगेगा कि ससुराल जाने की वजह से डाउन हुआ है, बट ये कितना भी डाउन हो जाए लेकिन मेरे को तो जो काम है वो करना ही पड़ता है।
कल से इनका भी तबीयत वो है थोड़ा सा, अब ट्रैवलिंग में थोड़ा दिक्कत होगा।
तो इसीलिए अब हमको ये जब मेरा जब लगता है कुछ ज़्यादा हो रहा है, जैसे कि
नहीं तबीयत ठीक नहीं है, सिंपल सी बात है, अब इसमें क्या कर सकते हैं, वो हर लेडीज़ समझ सकती हैं, इसमें कोई वो नहीं है। बाकी बस चलो अब ज़्यादा आप लोगों से क्या ही बात करूँ, मिलते हैं आप सबसे अगले वीडियो में। और मम्मी को लेकर के अब कोई भी तरह की लाइक चीज़ें मत बोलिए मेरे चैनल पे। अभी हमारे साथ बहुत अच्छा है और अच्छी समझ है पूरे परिवार की, सब लोग हमारे साथ अच्छा है, कोई किसी का हमारे साथ कुछ भी ये नहीं है।
यार सबको ही कितना अच्छा खुश है यार, किसी के लिए नहीं है।
प्रिंस भी अपनी जगह ठीक है, पूजा भी ठीक है, मनीषा भी ठीक है, मम्मी भी ठीक है, सब लोग अपनी अपनी जगह सही हैं हमारे लिए। लेकिन अब किसी को लेकर के हमें बीच में घुसाया जा रहा है तो फिर बातें बढ़ेंगी, विवाद बढ़ेंगे। मैं भी किसी को मसाला नहीं देना चाहता हूँ। बाकी अभी घर पहुँच के देखते हैं क्या हालात है और उसके अकॉर्डिंग आप लोगों से बातें करेंगे। तो चलो thank you so much guys, मिलते हैं आप सबसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, love you all, जय हिंद।